चीख के नरेंद्र मोदी कहते थे, अरे भ्रष्टाचारी है भ्रष्टाचारी है। अब तो वो अपने गोद में उनको बैठा लिए। अब वो भी वैसे व्यक्ति को, भ्रष्टाचारी व्यक्ति को आसाम का मुख्यमंत्री बना दिए। इसको आप क्या कहेंगे? इसको जनता क्या कहेगी? आखिर क्या मैसेज देना चाहते हैं प्रधानमंत्री? जितने भी भ्रष्टाचारी हैं, आखिर भाग कैसे जाते हैं गवर्नमेंट के चंगुल से? आप तो गरीब अगर जनता कुछ भी लोन लेती है तो गवर्नमेंट उसको पकड़ लेती है, बैंक वाला पकड़ लेता है। लेकिन जो बड़ा बड़ा नेता है, ये लोग, ये बड़ा बड़ा बिजनेसमैन है, ये लोग पैसा लेकर के भाग कैसे जाते हैं? इसलिए भाग जाते हैं क्योंकि ये लोग चुनाव में फंडिंग करते हैं, गवर्नमेंट को फंडिंग करते हैं। आप ही देख लीजिए, ये मोदी जी अपने भाषण में कहते हैं।
स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अबरारुल हक रहमान। 2024 को लेकर सत्ता पक्ष के खिलाफ विपक्षी एकजुटता लगातार देखने को मिल रही है। दरअसल इस एकजुटता के बनने के बाद से ही एनडीए गठबंधन अपने साथ कई और दलों को जोड़ने का प्रयास लगातार कर रहा है और इस प्रयास में कई हद तक वो सफल भी रहे। लेकिन जो हिंदी बेल्ट के बड़े दल हैं वो इस वक्त इंडिया गठबंधन का साथ दे रहे हैं। इंडिया गठबंधन की सफल तीसरी बैठक मुंबई में दो दिवसीय हुई और इस बैठक के बाद अब जो तमाम बड़े चेहरे हैं विपक्ष के, काफी ज्यादा जो है कहीं ना कहीं अंदरूनी तौर पर इस बात को रखते हुए नजर आए हैं कि 2024 की लड़ाई में सत्ता पक्ष के खिलाफ एक माहौल बनेगा। खासतौर पर इस बात की भी चर्चा हो रही है कि onenationoneelection को लेकर के जो विशेष सत्र बुलाया जा रहा है 18 सितंबर को, उस पर सभी की नजरें टिकी है। क्या इसमें वो फैसला होगा? क्योंकि अब तक जो कमेटी गठित की गई है, जिस कमेटी का अध्यक्ष रामनाथ कोविंद को बनाया गया है, इस, इस पूरे मामले को समझने के लिए हमारे इस खास जो है रिपोर्ट को आप जरूर देखें और साथ ही ये भी समझें कि दरअसल 2024 को लेकर रणनीतियां किस ढंग से बदल सकती है।
कॉन्फ्रेंस, पवन खेड़ा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कन्हैया कुमार का भाषण कैसे देखते हैं? लगातार राजनीति जो है अब कुर्सी के खेल में तब्दील होती नजर आ रही है।
देखिए, सबसे पहले तो अगर आप कन्हैया का भाषण या अरविंद केजरीवाल का भाषण को आप अगर देखेंगे तो उसको आप पॉलिटिकल भाषण कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो कैग की रिपोर्ट है वो तो पॉलिटिकल भाषण नहीं है, वो तो सरकार की ही एक संस्था है कैग, जो कि अपनी रिपोर्ट पेश की है कि गवर्नमेंट के जो भी मतलब कार्य किए गए हैं रोड बनाने में, जो 18 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर जो है रोड का प्राइस होना चाहिए, उसको बढ़ा करके सरकार जो है 250 करोड़, यानी सीधे लमसम 13 गुना ज़्यादा जो है वो कर दिया गया। तो ये तो मतलब साफ नज़र आ रहा है कि ये घोटाला हुआ है इसमें, और ये कोई मतलब नेता ये चीज़ नहीं बोले हैं, ये तो उनका ही एक संस्था कैग जो है, जो रिपोर्ट सरकार की देती है वही दिए है। तो इसमें तो एकदम निश्चिंत 100% घोटाला हुआ है ये नरेंद्र मोदी के सरकार के द्वारा, बीजेपी की सरकार के द्वारा।
लेकिन अभी अरविंद केजरीवाल इस प्रश्न को लगातार विधानसभा में उठाते नजर आ रहे हैं कि मेहुल चौकसी की बात कर लो या कोई भी मोदी की बात कर लो, इनको भगाया नहीं गया है।
ये, ये भागे नहीं भगाया गया है, ये बात माफ़ कीजिएगा, ये बात उन्होंने कही है। और राहुल गांधी की इसी शब्द पर मोदी सरनेम को लेकर जो है मानहानि का केस आपने देखा था। क्या आपको लगता है कि राहुल अब जो है राहुल गांधी के बाद अरविंद केजरीवाल की भी सदस्यता खत्म हो जाएगी, क्योंकि लगातार अब घेर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, अब ये अरविंद केजरीवाल का सदस्यता नहीं खत्म कर पाएँगे, अब मोदी जी घिर रहे हैं। मोदी जी जो है, बीजेपी सरकार घिर रही है अब, वो एक्सपोज हो रही है अब। बीजेपी गवर्नमेंट जो है धीरे धीरे एक्सपोज हो रही है जनता के सामने। <coughs> सॉरी, अब जो है ये किसी भी नेता पे <coughs> कार्रवाई नहीं कर पाएँगे, क्योंकि जो भी है इनका जो भी गलत कार्य है, भ्रष्टाचारी इनको बचाने का जो इनका बीजेपी गवर्नमेंट का तरीका है, एक तरफ किसी को बोलेंगे सत्तर हज़ार, इनमें देख लीजिए आप शुरू से लेकर के बीजेपी गवर्नमेंट में शुरू से लेकर के अभी एक भ्रष्टाचारी थे, आसाम के मुख्यमंत्री बना दिए गए, उन पर भी ये आरोप लगाते थे, उस पर तो कोई दूसरे दूसरा आरोप नहीं लगाता था। जब वो कांग्रेस में थे तो एकदम चीख चीख के नरेंद्र मोदी कहते थे अरे भ्रष्टाचारी है भ्रष्टाचारी है। अब तो वो अपने गोद में उनको बैठा लिए, अब वो भी वैसे व्यक्ति को, भ्रष्टाचारी व्यक्ति को आसाम का मुख्यमंत्री बना दिए। इसको आप क्या कहेंगे, इसको जनता क्या कहेगी? आखिर क्या मैसेज देना चाहते हैं प्रधानमंत्री? जितने भी भ्रष्टाचारी हैं आखिर भाग कैसे जाते हैं गवर्नमेंट के चंगुल से? आप तो गरीब अगर जनता कुछ भी लोन लेती है तो गवर्नमेंट उसको पकड़ लेती है, बैंक वाला पकड़ लेता है, लेकिन जो बड़ा बड़ा नेता है, ये लोग, ये बड़ा बड़ा बिजनेसमैन है, ये लोग पैसा लेकर के भाग कैसे जाते हैं? इसलिए भाग जाते हैं क्योंकि ये लोग चुनाव में फंडिंग करते हैं, गवर्नमेंट को फंडिंग करते हैं। आप ही देख लीजिए, ये मोदी जी अपने भाषण में कहते हैं कि कांग्रेस भ्रष्टाचारियों की सरकार है, ठीक है। कांग्रेस का निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम किए थे। और बीजेपी का कब निर्माण हुआ है? 1980 के लमसम, ठीक है, 1980 में। इसका पार्टी फंड 6000 करोड़ रुपया है और कांग्रेस का पार्टी फंड 1200 करोड़ रुपया है। तो कितना अंतर है? आखिर तुमको छह हजार रुपया, छह हजार करोड़ रुपया किसने दे दिया? उसका जांच होना चाहिए नहीं। मेरा तो मांग है कि इन जो भी मतलब पार्टी फंड होता है, जितने पॉलिटिकल पार्टी का है, सबको आरटीआई के दायरे में आना चाहिए, क्योंकि सारे लोग चोर हैं। मैं एक को नहीं बोल रहा हूँ, सारे लोग करते हैं इस तरह का। तो कोई कुछ कम करता है, कोई कुछ ज़्यादा करता है। तो बीजेपी जो है एक्सेस कर रही है, तो एक्सेस करेगी तो एक तरह से गुबार जनता के अंदर जो रहता है वो तो फूटेगा ही सरकार पे। अब इनका जो है जनता का गुबार फूटने लगा है।
लेकिन आपने भी सुना होगा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को ये बात बोली है कि भ्रष्टाचार कम हुआ है, बीजेपी के आने से भ्रष्टाचार कम हुआ, इसको आप नहीं मानते हैं?
भ्रष्टाचार कम नहीं हुआ है, बढ़ गया है इसमें बीजेपी के गवर्नमेंट में। कैसे? हर संस्था में भ्रष्टाचार है। लॉ मिनिस्ट्री जो है पैनल एडवोकेट निकालती है, ठीक है, उसमें अपने कार्यकर्ताओं को भर देती है। क्या ये भ्रष्टाचार नहीं है? जांच नहीं होना चाहिए लॉ मिनिस्टर का? आप क्यों नहीं दूसरे वकीलों को मौका देते हैं? ये तो भ्रष्टाचार ही है ना। आप प्रत्यक्ष ट्रांसपेरेंट रूप से आप पैनल एडवोकेट का बहाली कीजिए, आप अपने लोगों को घुसा दे रहे हैं। हर संस्था में ऐसा है, मतलब हर इंस्टीट्यूशन में ऐसा देखा जा रहा है। तो इसको क्या कहेंगे? करप्शन नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? करप्शन सिर्फ मनी से करप्शन नहीं होता है, हर जगह करप्शन इन्होंने फैला रखा है, संस्था में करप्शन फैला रखा है। यूनिवर्सिटी जाइए तो इसके लोग सीनेट में भरे पड़े हैं, आखिर कैसे चुन के आ जा रहे हैं इसके लोग?
राज्य में देखिए तो ये गवर्नर से गलत तरीके से कार्य करवाते हैं, जिसमें मुख्यमंत्री को कार्य नहीं करने देते हैं। यही सब तो हो रहा है ना अभी। तो इसको भी तो क्या करप्शन ही कहा जाएगा ना, ये सरकार का बदमाशी कहा जाएगा, गवर्नमेंट का बदमाशी कहा जाएगा ये।
तो नौ सालों में का करप्शन आपको पता है, सत्तर सालों में कोई करप्शन नहीं हुआ है।
सत्तर साल में भी करप्शन हुआ, इसलिए तो जनता हटाई ना कांग्रेस को। लेकिन जो जितना बीजेपी करप्शन किया है उतना कांग्रेस भी करप्शन नहीं किया था। ये ए राजा पे बार बार हंगामा करते थे बीजेपी वाले कि ए राजा भ्रष्टाचारी है, भ्रष्टाचारी है, ठीक है, आरोप लगा था तो उसको तो कांग्रेस वाला निकाल दिया था अपनी पार्टी से। बीजेपी के नेता पे जब आरोप लगता है, बीजेपी तो आरोपियों को ही अपने पार्टी में मिला लेती है। अजित पवार डिप्टी सीएम बना दिया। कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री खुद चिल्ला चिल्ला करके बोल रहे थे महाराष्ट्र में सत्तर हजार करोड़ लूट लिया, सत्तर हजार करोड़ लूट लिया। तो भैया आपने अपने पार्टी में क्यों शामिल किया उनको? आखिर क्या हमदर्दी है आपको? ऐसे ही उनको जुम, जुमलेबाज नहीं बोला जाता है। प्रचार किए कि पंद्रह लाख करोड़ जो है मतलब वो आ जाएगा सभी के खाते में। कहाँ आया पंद्रह लाख करोड़ रुपए? आप तो जनता से इमोशनल अटैचमेंट होकर के आप वोट लिए हैं उस तरह का। लोगों को सच्चे नेता को चुनना चाहिए, इस तरह के जुमलेबाज और झूठेदार नेता को नहीं चुनना चाहिए। ये बार बार परिवारवाद कहेंगे, परिवारवाद कहेंगे और अपने ही पार्टी में मतलब जो है इतने परिवारवाद इनके भरे पड़े हैं कि गिनाने लगूं तो समय खत्म हो जाएगा।
पवन खेड़ा ने लगातार ये बात कही है कि चीन, आरएसएस और बीजेपी का कनेक्शन, ये बात कही गई है, इस पर आपको भरोसा है?
नहीं, ऐसा तो नहीं है, ये चीज़ मैं नहीं मानता हूँ कि, लेकिन तब भी जो है रिलेशन जो होता है, चाइना जो है बड़ा कंट्री है, अब हर चीज़ तो इंडिया बनाएगी नहीं, तो इसको प्रत्यक्ष रूप से हर देश को जो है ग्लोबली जो है हर देश को दूसरे देश पे डिपेंड रहना पड़ता है, ऐसा नहीं, ये चीज़ मैं नहीं मानता हूँ इसको।
अच्छा, क्योंकि पवन खेड़ा लगातार ये बात कह रहे हैं कि अगर एक समय ऐसा था जब जवाहरलाल नेहरू और तमाम लोग जो थे वो चीन से डायरेक्टली लड़ने के लिए तैयार होते थे, चीन को आईना दिखाने का काम करते थे, लेकिन देश के प्रधानमंत्री चीन के मुद्दे पर भी शांत हैं। ये बात अरविंद केजरीवाल भी कह रहे हैं और तमाम विपक्ष की पार्टियों के नेता भी कह रहे हैं। इसमें सच्चाई नजर आती है?
देखिए, ये समय लड़ने का नहीं है, ये समय शांति का है, विकास का है। अगर पिछले समय में कुछ हुआ है उस तरह का तो ठीक है, लड़े हैं, लेकिन ये समय जो है अपने देश को विकास के गति पे बढ़ाने का है। इस वजह से लड़ाई तो मतलब होना नहीं चाहिए किसी भी देश में, ये सही नहीं है। जो भारत देश अभी है ठीक है।
और क्या घोटाले आपने देखे नौ सालों में? आपने लगातार बातें तो कही हैं, और कुछ नजर आता है जिस पर?
हाँ, बहुत सारा बहुत सारा व्यापम घोटाला है एमपी में, चावल घोटाला है छत्तीसगढ़ में, कितने बहुत सारे घोटाला हैं। तो ये सब तो बड़ा बड़ा घोटाला है, इसका तो जांच होना चाहिए, लेकिन जांच करते कहाँ हैं? अभी इनके नेता देखिए, ये रेसलर वगैरह जो हैं, जो मैटर आया था तो हाँ बृजभूषण जी का, तो उन पे ये कार्रवाई क्यों नहीं किए? जनता पे अगर कि एक भी केस रहती, छोटा भी केस रहता है तो पुलिस उठा के सीधे जेल में डाल देती है, लेकिन बड़े-बड़े नेताओं पे केस रहता है तो ये नेता लोग क्या कहेंगे कि नहीं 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 नहीं, अभी तो जांच चल रही है, मैं क्रिमिनल थोड़ी हूँ। मतलब जांच चल रही तो आप क्रिमिनल नहीं होइएगा। ऐसे नेताओं पे तो कम से कम चुनाव आयोग को 20 साल तक पाबंदी लगा देना चाहिए। आप अभी देख लीजिए, भोपाल की सांसद जो है, मतलब बीजेपी की है, ठाकुर जी, प्रज्ञा ठाकुर जी, वो क्या जमा जमानत पे है, बरी तो नहीं हुई है। आप जमानत को क्या अपराधी आप नहीं मानिएगा? मतलब जिसको जमानत मिल गया वो अपराधी ही होता है ना, उसको बरी तो नहीं किया गया। आप जो क्रिमिनल है उसको आप निकाल के जमानत दिलवा करके आप लोकसभा संसद में भेज दें तो ये क्या चीज़ है? प्रधानमंत्री को नोटबंदी करने से पहले तो ये कार्य करना चाहिए, जो क्रिमिनल टाइप के नेता आ रहे हैं उसको रोकने के लिए कानून बनाना चाहिए।
नोटबंदी से तो काला धन वापस आया ना सर।
नोटबंदी से काला धन कहाँ से वापस आ गया?
तो आपने देखा दर्शकों, दरअसल विपक्ष के कई बड़े दावे हैं, सत्ता पक्ष के कई बड़े वादे हैं, लेकिन इन तमाम वादों और दावों को लेकर जनता इस पर कितना विश्वास करती है। 2024 से पहले कौन जो है अपनी जीत का परचम जो है एक तरीके से बुलंद करता नजर आएगा और वाकई क्या 2024 में सत्ता का परिवर्तन होगा या फिर एक बार फिर से भाजपा सत्ता पर विराजमान होगी। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। जुड़े रहिए बड़ी खबरों के लिए NEXT9NEWS के साथ।